नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Times News और मैं हूं आपके साथ छवि। कांदिवली में तीनों ज्ञान की गंगा प्रवाहित कर जन जन के मानस को आध्यात्मिक भावित कर शुक्रवार को प्रातः काल की मंगल बेला में जैन श्वेतांबर तेरापंथ धर्मसंघ के एकादशमाधिशास्ता मानवता के मसीहा आचार्य श्री महाश्रमण जी ने मंगल प्रस्थान किया। कांदिवली वासियों ने अपने आराध्य के श्री चरणों में इस कृपा के लिए अपनी कृतज्ञता अर्पित की तो आचार्य श्री ने उन्हें आशीष प्रदान किया। मार्ग में अनेक स्थानों पर दर्शनार्थियों पर आशीष वृष्टि करते हुए आचार्य श्री मलाड की ओर गतिमान थे। मुम्बई महानगर की धरा महातपस्वी की चरण रज से पावन बन रही थी। लगभग छह किलोमीटर का विहार कर आचार्य श्री अपनी धवल सेना संग मलाड वेस्ट में स्थित विट्टी इण्टरनेशनल स्कूल के प्रांगण में पधारे तो मलाड वासियों व स्कूल प्रबंधन आदि कार्यों से जुड़े श्रद्धालुओं ने आचार्य श्री का भावभीना अभिनंदन किया। स्कूल परिसर में आयोजित मंगल प्रवचन कार्यक्रम में समुपस्थित जनता को युग प्रधान आचार्य श्री महाश्रमण जी ने पावन पाथेय प्रदान करते हुए कहा कि एक प्रश्न हो सकता है कि जीवन का लक्ष्य क्या हो। ये प्रश्न थोड़ा जटिल सा हो सकता है। जन्म सभी प्राणी लेते हैं, चाहे वो हाथी हो अथवा कीड़े मकोड़े हों, और मृत्यु भी सबकी होती है। तो जन्म लेना और एक कालावधि के उपरांत मृत्यु को प्राप्त हो जाना तो सहज एक नियम है जो सभी के लिए सामान्य है। किंतु चौरासी लाख जीव योनियों में श्रेष्ठ मानव जीवन प्राप्त करना विशेष है। तो इस मानव जीवन का लक्ष्य भी निर्धारित होना चाहिए। किसी अच्छे उद्देश्य से जीवन जीना श्रेष्ठ बात होती है। शास्त्रों में मानव जीवन का परम लक्ष्य बताया गया कि मानव जीवन में आध्यात्म की साधना के द्वारा जन्म मृत्यु की परंपरा से मुक्त होकर मोक्ष की प्राप्ति हो जाए। ज्ञान, दर्शन और चरित्र की साधना और कषायों से मुक्त होकर ही मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है। मानव जीवन में कषाय से मुक्ति हो गई तो किसी भी भेष, किसी भी स्थिति और किसी भी जगह पर मुक्ति की प्राप्ति हो सकती है। साधु न बनने पर भी गृहस्थ भी अपने जीवन में साधना कर मोक्ष की दिशा में गति कर सकता है। आषाढ़ कृष्णा त्रयोदशी तिथि जो तेरापंथ धर्मसंघ के दसवें अधिशास्ता परम पूज्य आचार्य श्री महाश्रमण जी का जन्म दिवस भी है। एक सौ चारवें जन्म दिवस के संदर्भ में अपने सुगुरु का स्मरण करते हुए कहा कि आज आषाढ़ कृष्णा त्रयोदशी है। आषाढ़ महीने में दो त्रयोदशी तिथि आती हैं। इसमें मानो हमारे धर्म संघ के प्रथम आचार्य श्री भिक्षु व दसमाधिशास्ता परम पूज्य आचार्य श्री महाप्रज्ञ जी ने आपस में बांट ली। आषाढ़ शुक्ल त्रयोदशी को तेरापंथ के प्रवर्तक परम वंदनीय आचार्य भिक्षु का जन्म दिवस है तो आषाढ़ कृष्णा त्रयोदशी को परम पूज्य गुरुदेव महाप्रज्ञ जी का जन्म दिवस है। उनका जन्म राजस्थान के एक छोटे से गांव टमकोर में हुआ। एक साधारण से बच्चे ने अपने जीवन के ग्यारहवें वर्ष में तेरापंथ के आठवें आचार्य श्री कालूगणी से दीक्षा ली। उसके बाद उन्होंने मुनि तुलसी की देखरेख का अध्ययन का कार्य आरंभ किया और कुछ ही दिनों में तेरापंथ के विद्वान संतों में गिने जाने लगे।